हाँ जी प्लास्वन एक नॉमिक्स आज आपा इलासिसिटी ओफ डिमांड दे अगले नेक्स्ट सम करांगे इलासिसिटी ओफ डिमांड नेगटिव रिलेशन बिट्रीन प्राइज एंड डिमांड बट इने परसंटेज हाँ जी अन्दा तीसरा सामी करन जा रहे है कल आप दो करवाए से ना कि प्राइज इलासिसिटी ओफ डिमांड दा फार्मुला की है माइनस पी अपॉन डी इंटू चेंज इने डी अपॉन चेंज इने पी की मानलो वस्तू दी कीमत चाली मांग क्यों किनी आजेगी अपनी चाली ते कीमत किनी है चार पी किनी आजेगी चार ते मांग विच जड़ी कीमत चवाद्धा हो जाना वो ने लार की ये कमी आजेगी अपनी किनी कमी आए ते आठ इकाईयां दी अपनी कमी हो गई है कि अपनी जड़ी आजूगी चेंजी ने D आ जोगी at minus 8 चागी ते अपा की करना है elasticity of demand देच दिता है यानि price elasticity of demand 1.5 तब P1 मुडली कीमत सी ग्यात करनी है ओधे अपा की फार्मुला के price elasticity of demand दिती होगी है D दिती होगी है चेंजी ने D दिती होगी है अपा P1 मुडली कीमत ग्यात करनी है तब आपा की नियाज होगी minus P upon क्यों into changing P upon P अपा define करनी है अपानों elasticity of demand देती है cross multiply करके अपने P की नियाज होगी 30 ती रुपी next sum है कि जे आटेदी कीमत यानि P तो P1 15 जन्दी है ती आटेदी मंग अपनी 10 तो 5 हो जन्दी है तब है price elasticity of demand पता करनी है फिर ओही फार्मुला price elasticity minus change ने D over change ने P P upon D P किनी आजेगी 10 P1 किनी आजेगी अपनी 15 change ने P गयात करलांगे यह D अपनी 10 change ने D define करलांगे 5 minus 10 करके D1 minus D करके उदे तो अपना फार्मुला प्लाई कर लेगा ठीक है जी जी मेंगे अधा फार्मुले चपा लगादांगे तो elasticity of demand इकाई तो बराबबर आजेगी next time है क्यों फिर सेम ही है क्यों दिया किनी यह 10 किनी आजेगा 10 price किनी आजेगी 5 कीमत है P1 किनी आजेगी 4 ते अपनी क्यों किनी आजेगी 12 कि चेंज इने D12 minus 10 चेंज इने P किनी आजेगी 4 minus 5 है price elasticity of demand है उदे फार्मुला लगा लगादांगे उदे तो अपने आजेगी इकाई दे बराबबर ठीक है जी आजे ही सम करने है Thank you